सत्तर के दशक में शत्रुघ्न सिन्हा स्टारडम के मामले में amitabh bachchan और धर्मेंद्र जैसे सुपरस्टार्स को टक्कर देते थे। हर फिल्म में उनकी दमदार एक्टिंग के ही चर्चे होते थे। वैसे शत्रुघ्न सिन्हा ने अपने कैरियर में कई फिल्मों को ठुकराया है, लेकिन आज हम आपको उन मूवीज के बारे में बताते हैं जिन्हें मना करने के बाद शत्रुघ्न सिन्हा बहुत पछताए थे। शत्रुघ्न सिन्हा ने अपने कैरियर की शुरुआत विलन के तौर पर की थी। उन्हें शुरुआत में सिर्फ नेगेटिव रोल्स ही मिलते थे, लेकिन समय बदला और फिर वे हीरो बन गए। उस बीच उन्होंने तीन बड़ी फिल्मों को रिजेक्ट कर दिया, जिसका पछतावा उन्हें आज भी है। यह खुलासा खुद शत्रुघ्न सिन्हा ने एक इंटरव्यू के दौरान किया था। amitabh bachchan और धर्मेंद्र की शोले Bollywood के इतिहास की कल्ट क्लासिक फिल्मों में से एक है। इस मूवी की दमदार कहानी ऑडियंस को बहुत पसंद आई थी। शोले फिल्म का हर एक किरदार फेमस हुआ था। जय वीरू से लेकर गब्बर सिंह और ठाकुर जैसे कैरेक्टर्स पॉपुलर हुए थे, लेकिन बहुत कम लोगों को पता होगा कि यह मूवी पहले शत्रुघ्न सिन्हा को ऑफर हुई थी। एक इंटरव्यू के दौरान शत्रुघ्न सिन्हा ने बताया, मुझे शोले में amitabh bachchan वाला रोल ऑफर हुआ था। मैंने फिल्म के लिए अपनी डेट्स निकालने की बहुत कोशिश की, लेकिन उस वक्त मैं कई सारी फिल्में कर रहा था। मैं बहुत बिजी था और रमेश सिप्पी मुझे बता नहीं पा रहे थे कि उन्हें कब से कब तक मेरी डेट्स चाहिए। शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा, रमेश सिप्पी चाहते थे कि मैं शोले के लिए अपनी सभी डेट्स दे दूं, जो नहीं हो सका। मुझे लगता है कि मुझे वो फिल्म कर लेनी चाहिए थी, लेकिन मैं नहीं कर पाया। खैर, मुझे amitabh bachchan के लिए बहुत खुशी है जिन्हें शोले से इतना बड़ा ब्रेक मिला और वे नेशनल आइकॉन बन गए। शत्रुघ्न सिन्हा ने खुलासा किया कि उन्हें amitabh bachchan की दीवार फिल्म भी ऑफर हुई थी, लेकिन उन्होंने रिजेक्ट कर दी थी। उन्होंने कहा, दीवार फिल्म भी मुझे ऑफर की गई थी, लेकिन मैं नहीं कर सका। आप इसे मानवीय भूल कह सकते हैं, लेकिन जो हो गया वो हो गया। दिग्गज एक्टर ने आगे कहा, मगर मुझे इस बात की खुशी भी है कि मेरे मना करने के बाद भारत के महान कलाकार मेरे दोस्त amitabh bachchan ने उस फिल्म में काम किया। मैंने आज तक वो दोनों फिल्में नहीं देखी है क्योंकि मुझे अपने फैसले पर पछतावा है। शत्रुघ्न सिन्हा ने आगे बताया, मनोज कुमार के साथ मैंने कई फिल्में की है। वे मुझे शोर में कास्ट करना चाहते थे। वह कई बार मेरे घर भी आए थे। उन्होंने कहा कि क्यों मेरी फिल्म नहीं कर रहे हो। वह चार महीने में फिल्म बनाना चाहते थे और मैं उन्हें आठ महीने का समय दे रहा था। यह बात और है कि फिल्म सोलह महीने में बनकर तैयार हुई। अगर ऐसा होता तो मैं फिल्म में काम कर लेता। आई होप फ्रेंड आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। Bollywood के इसी प्रकार के मज़ेदार और मनोरंजक किस्से सुनने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video.